क्या दोस्तों आपको पता है हाल ही में विश्व कछुआ दिवस कब मनाया गया? E equal to M C square theory का आविष्कार किसने किया था? हाल ही में द्वितीय विश्व युद्ध के समय का एक खतरनाक बम कहां से मिला? ऐसे ही तेरह बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का बोले तो 24 मई 2021 का Current Affairs का वीडियो तैयार किया है। क्वालिटी की दृष्टि से बेस्ट यह वीडियो आप लास्ट तक देखें। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। चलिए बिना वक्त गंवाए हम स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। हाल ही में विश्व कछुआ दिवस कब मनाया गया? प्रतिवर्ष World Turtle Day 23 मई को मनाया जाता है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, 23 मई बोले तो World Turtle Day. विश्व कछुआ दिवस मनाने का उद्देश्य क्या है? कछुओं और दुनिया भर में उनके तेजी से गायब होते आवासों की रक्षा करने हेतु विश्व कछुआ दिवस मनाया जाता है। और यह दिवस मनाने की शुरुआत किसने की थी, वो भी हमारे लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। तो यह World Turtle Day मनाने की शुरुआत अमेरिकन टॉर्टोइज रेस्क्यू नामक एक एनजीओ ने साल 2000 में की थी। किसने? वर्ष 2000 में अमेरिकन टॉर्टोइज रेस्क्यू नामक एक एनजीओ ने यह विश्व कछुआ दिवस मनाने की शुरुआत की थी। और भारत में कछुओं के सामने सबसे बड़ा खतरा तस्करी है। उन्हें हर साल बड़ी संख्या में पूर्वी एशियाई और दक्षिण पूर्व एशियाई बाजारों में तस्करी कर लाया जाता है। प्रमुख खतरों में से एक आवास विनाश भी है, यानी कि भारत देश में तेजी से कछुओं की संख्या घटती जा रही है। इसके पीछे दो रीजन है, एक है तस्करी और दूसरा है आवास विनाश। समुद्री कछुए भी समुद्र और समुद्र तटों के प्रदूषण से पीड़ित है। प्लास्टिक खाकर हर साल कई कछुए मर रहे हैं। इमेज में आप देख सकते हैं, यह है ऑलिव रिडले कछुए। लाखों की संख्या में प्रतिवर्ष ओडिशा के तट पर प्रजनन के लिए यह कछुए आते हैं, लेकिन प्लास्टिक के कारण यह कछुए की भी मौत हो रही है। 1975 में ओडिशा सरकार द्वारा भीतरकनिका अभ्यारण्य में समुद्री कछुओं के संरक्षण की योजना का आरंभ किया गया था। तो यह फैक्ट भी याद रख लीजिए कि 1975 में ओडिशा गवर्नमेंट ने भीतरकनिका अभ्यारण्य में कछुए के संरक्षण के लिए एक योजना का आरंभ किया था। और एक संस्था है जिसका नाम है सह्याद्री निसर्ग मित्र, जो चिपलूण में स्थित है। तो उनके द्वारा कोंकण कछुआ महोत्सव प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है। तो यह महोत्सव का क्या उद्देश्य है, देखो, सह्याद्री निसर्ग मित्र नामक संस्था ने कछुए के शिकार को देखते हुए साल 2002 में कछुआ संरक्षण योजना का आरंभ किया था, जो प्रतिवर्ष कोंकण कछुआ महोत्सव का आयोजन करते हुए प्रतिवर्ष कछुओं की कुछ नवजातों को समुद्र में छोड़ देते हैं। तो यह बहुत ही अच्छा कदम यह सह्याद्री निसर्ग मित्र संस्था द्वारा उठाया गया है कछुए के संरक्षण के लिए। और दोस्तों, इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखता हूँ। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, E equal to M C square theory का आविष्कार किसने किया था? E equal to M C square theory का आविष्कार अल्बर्ट आइंस्टीन ने किया था। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी अल्बर्ट आइंस्टीन। लेकिन साइंस से जुड़ा हुआ यह क्वेश्चन Current Affairs में क्यों आया? तो देखो, दुनिया के प्रसिद्ध वैज्ञानिक और E equal to M C square theory का आविष्कार करने वाले अल्बर्ट आइंस्टीन की चिट्ठी की नीलामी की गई है। इस चिट्ठी पर अल्बर्ट आइंस्टीन ने E equal to M C square लिखा था। जी हां दोस्तों, अल्बर्ट आइंस्टीन की E equal to M C square लिखी हुई एक चिट्ठी की नीलामी हुई है और इसीलिए यह क्वेश्चन Current Affairs में आया है। क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस चिट्ठी की नीलामी कितने रुपयों में हुई होगी? आपको जानकर हैरानी होगी, 9 करोड़ रुपयों में यह चिट्ठी की नीलामी हुई है। थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के जन्मदाता और विश्व के महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन की यह चिट्ठी 1.2 मिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक यानी कि करीब 9 करोड़ रुपयों में नीलाम हुई है। और बोस्टन स्थित आर आर ऑक्शन ने यह चिट्ठी की नीलामी की है और अभी भी 3 चिट्ठी बाकी है। क्या आप यह खरीदना चाहेंगे? ओके, तो देखो, अल्बर्ट आइंस्टीन ने अपने जीवन में 4 बार ही E equal to M C square लिखा था, जिनमें से एक चिट्ठी की नीलामी की गई है और 3 चिट्ठी अभी भी बची हुई है। और दोस्तों, यह बात अच्छी लगती है तो वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। तीसरा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, दूसरे विश्व युद्ध के समय का खतरनाक बम कहां से मिला है? सेकंड वर्ल्ड वार का एक खतरनाक बम जर्मनी की आर्थिक कैपिटल फ्रैंकफर्ट से मिला है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए जर्मनी। इमेज में आप देख सकते हैं सेकंड वर्ल्ड वार का एक खतरनाक बम हाल ही में फ्रैंकफर्ट शहर से मिला है। जर्मनी की आर्थिक राजधानी फ्रैंकफर्ट में दूसरे विश्व युद्ध यानी कि सेकंड वर्ल्ड वार के समय का एक बम मिला है, जिसे गुरुवार की सुबह सुरक्षित तरीके से विस्फोट कर दिया गया है। यानी कि एक बहुत बड़े संकट को टाल दिया गया है। और दूसरे विश्व युद्ध के समय का खतरनाक बम का वजन कितना था? 500 किलो वजन का था यह बम।
और अग्निशमन अधिकारियों ने बताया कि उन्होंने बम को 40 ट्रकों से लदी रेत से ढक दिया था। इसके बाद फिर बम में विस्फोट किया गया। जिस स्थान पर बम को विस्फोट किया गया था वहां 3 मीटर गहरा और 10 मीटर चौड़ा एक छेद हो गया। कितना शक्तिशाली होगा यह बम। और इमेज में आप देख सकते हैं ऐसे तो बहुत से बम मिले हैं। देखो, संघर्ष खत्म हुए बेशक 76 साल हो गए हैं, लेकिन उस समय के बम आज भी मिल रहे हैं। साल 2020 में ही ऐसे 7 बम निष्क्रिय किए गए थे और फ्रैंकफर्ट में ही साल 2017 में 1.4 टन का एक बम मिला था, जिसके चलते बासठ हजार लोगों को दूसरे स्थान पर शिफ्ट किया गया था। और आगे बात करते हैं अब चौथे क्वेश्चन की। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन बन गए हैं? अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष भारत के Narinder Batra बन गए हैं। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B Narinder Batra. Image में आप देख सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ यानी कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की सैंतालीसवीं कांग्रेस के दौरान भारत के Narinder Batra ने अध्यक्ष पद का चुनाव जीत लिया है। उन्होंने बेल्जियम के मार्क कॉड्रोन को केवल 2 वोटों के मामूली अंतर से हराया। यानी कि Narinder Batra ने इस चुनाव में 63 वोट हासिल किए और बेल्जियम के मार्क कॉड्रोन ने 61 वोट हासिल किए। यानी कि तकरीबन 2 वोटों से हमारे Narinder Batra ने यह चुनाव जीत लिया है। वर्तमान में Narinder Batra भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सदस्य के रूप में कार्यरत है और Narinder Batra 2024 तक पद संभालेंगे, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की सैंतालीसवीं कांग्रेस पिछले साल स्थगित होने के कारण कार्यकाल को 4 साल से घटाकर 3 साल कर दिया गया था। Narinder Batra अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के 92 साल पुराने इतिहास में शीर्ष पद हासिल करने वाले एकमात्र एशियाई व्यक्ति भी बन गए हैं। पांचवा क्वेश्चन, जिनीवा ओपन टेनिस में पुरुषों का सिंगल्स खिताब किसने जीता? जिनीवा ओपन टेनिस में पुरुषों का सिंगल्स खिताब कैस्पर रूड ने जीत लिया है। किसको हराया है? डेनिस शापोवालोव को हराकर यह खिताब जीत लिया है कैस्पर रूड ने। इमेज में आप देखिए, यह है कैस्पर रूड और कैस्पर रूड और डेनिस शापोवालोव के बीच यह फाइनल मुकाबला खेला गया और 7-6, 6-4 से यह मुकाबला जीत लिया है कैस्पर रूड ने। विश्व की 21वें नंबर के खिलाड़ी कैस्पर रूड ने 15वीं वरीयता प्राप्त नॉर्वे के डेनिस शापोवालोव को 7-6, 6-4 से हराकर दूसरा एटीपी खिताब अपने नाम किया है। और आगे मैं आपको बताऊं तो 22 वर्षीय रूड ने पिछले साल ब्यूनस आयर्स में अपना पहला एटीपी खिताब जीता था।
इस खिताब से रूड रैंकिंग में सोलहवें स्थान पर पहुंच गए हैं। कौन से स्थान पर पहुंच गए हैं? रैंकिंग में सोलहवें स्थान पर कैस्पर रूड पहुंच गए हैं। छठा क्वेश्चन, कोविड जांच रिपोर्ट ऑनलाइन लेने के लिए एक वेबसाइट किसने शुरू की? कोविड जांच रिपोर्ट ऑनलाइन लेने के लिए ओडिशा सरकार ने एक वेबसाइट शुरू की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ओडिशा सरकार, बोले तो नवीन पटनायक। ओडिशा सरकार की इस वेबसाइट को बेहतर सुविधा के लिए किसके साथ जोड़ा गया है? कोविड 19 टेस्ट डैशबोर्ड के साथ इस वेबसाइट को जोड़ा गया है। और इस ऑनलाइन सुविधा का शुभारंभ किसने किया? ओडिशा के वर्तमान मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी ने इस ऑनलाइन सुविधा का शुभारंभ किया है। और इस वेबसाइट से लोगों को क्या फायदा होगा? लोगों को अपनी रिपोर्ट लेने के लिए व्यक्तिगत रूप से जांच केंद्रों में जाने की जरूरत नहीं होगी, वो अपने मोबाइल पर ही डाउनलोड कर सकेंगे। और बात करते हैं ओडिशा राज्य की, तो ओडिशा की बेसिक इंफॉर्मेशन मैंने आपको कई बार बताई, आज कुछ नया सीख ले। ओडिशा राज्य का सबसे ऊंचा स्थान कौन सा है? देवमाली। ओडिशा का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? भुवनेश्वर। और ओडिशा के अन्य तीन नाम है, कौन कौन से? कंगोद, तोशाली, त्रिकलिंग। यह ओडिशा के तीन प्राचीन नाम है, तो यह बात भी याद रख लीजिए। सातवां क्वेश्चन, डीप कोवेन क्या है? हाल ही में सुर्खियों में रहा deep Coven Covid 19 antibody detection kit है, जिसको विकसित किया है डीआरडीओ ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है डीप कोवेन बोले तो कोविड 19 एंटीबॉडी डिटेक्शन किट है। इमेज में आप देख सकते हैं, नाम है deep Coven. Covid 19 antibody detection kit deep Coven किसने विकसित की है? इसी तरह का एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो हमारा आंसर होना चाहिए डीआरडीओ। और डीप कोवेन किट 97% की उच्च संवेदनशीलता के साथ कोरोना वायरस के स्पाइक्स के साथ साथ न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन दोनों का पता लगा सकती है, जिसको विकसित किया है डीआरडीओ ने। लेकिन किसके साथ मिलकर डीआरडीओ ने यह विकसित किया है? तो इसे भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद द्वारा अनुमोदित किया गया है और इसे दिल्ली के वेंगार्ड डायग्नोस्टिक्स प्राइवेट लिमिटेड के सहयोग से डीआरडीओ के defence institute of physiology and allied sciences lab द्वारा विकसित किया गया है और डीआरडीओ की भारत देश में शाखा है, है उनके द्वारा यह विकसित की गई है। आठवां क्वेश्चन, व्हाइट फंगस रोग का लक्षण क्या है? अभी कोरोना वायरस समाप्त नहीं हुआ है, ब्लैक फंगस का खतरा टला नहीं है, तीसरा दुश्मन सामने आ गया व्हाइट फंगस। व्हाइट फंगस रोग का लक्षण है खांसी आना, सीने में दर्द होना, सांस फूलना। इसी तरह के लक्षण दिखाई दे तो आपको तुरंत डॉक्टर की एडवाइस लेनी चाहिए। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है उपर्युक्त सभी व्हाइट फंगस रोग के लक्षण है।
व्हाइट फंगस से कौन प्रभावित हो सकता है? जिन लोगों की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होती है, व्हाइट फंगस उन्हें सबसे ज्यादा प्रभावित करता है। यह रोग संक्रामक नहीं है, लेकिन यह महत्वपूर्ण अंगों में फैल सकता है और जटिलताओं का कारण बन सकता है। हमारे अंगों को डैमेज भी कर सकता है यह व्हाइट फंगस। और कम रोग प्रतिरोधक क्षमता वाले रोग, मधुमेह, कैंसर या नियमित रूप से स्टेरॉइड का उपयोग करने वालों को व्हाइट फंगस से संक्रमित होने का अधिक खतरा होता है। एक्सरे और सीटी स्कैन के माध्यम से संक्रमण का पता लगाया जा सकता है। रोगियों को इसके इलाज के लिए एंटी फंगल दवा दी जाती है। और अब बात करते हैं नौवें क्वेश्चन की। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का आयोजन 2022 में हमारे भारत देश में किया जाएगा। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है भारत। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप की बात करें तो भारत 2021 में इस प्रतियोगिता का आयोजन करने वाला था, परंतु कोरोना वायरस महामारी के चलते इसे रद्द कर दिया गया है। अब फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का आयोजन भारत में 11 से 30 अक्टूबर 2022 के दौरान किया जाएगा। और आगे मैं आपको बताऊं तो इस प्रतियोगिता में 16 टीमें हिस्सा लेंगी। कितनी? 16 टीमें हिस्सा लेंगी। और यह भारत में होने वाला दूसरा फीफा टूर्नामेंट होगा। इससे पहले भारत ने 2017 पुरुषों के अंडर 17 फुटबॉल विश्व कप का आयोजन सफलतापूर्वक किया था। तो मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि 2017 में पुरुषों के अंडर 17 फुटबॉल विश्व कप का आयोजन भारत के किस राज्य में किया गया था? आपको आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। फीफा की बात करें तो फीफा के सदस्य देशों को छह संघों के तहत वर्गीकृत किया गया है और भारत एशियाई फुटबॉल परिसंघ के अंतर्गत आता है। फीफा की स्थापना कब हुई? 1904 में। फीफा का हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? ज्यूरिख में स्थित है। दसवां क्वेश्चन, हाल ही में त्रिपुरा सरकार ने जागृत त्रिपुरा नामक एक ऑनलाइन पोर्टल क्यों लॉन्च किया है? त्रिपुरा सरकार ने राज्य के लोगों को राज्य सरकार के विभिन्न योजनाओं एवं केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाओं से लाभ उठाने में मदद करने के लिए जागृत त्रिपुरा नामक एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, पोर्टल लॉन्च किया है। तो जागृत त्रिपुरा नामक ऑनलाइन पोर्टल की बात करें तो इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से विभिन्न विभागों की कम से कम 109 योजनाओं को उपलब्ध कराया गया है। इस डिजिटल प्लेटफॉर्म को किसने लॉन्च किया है? त्रिपुरा के वर्तमान मुख्यमंत्री बिप्लब कुमार देब ने इस पोर्टल को लॉन्च किया है। और इस ऑनलाइन पोर्टल को किसने विकसित किया है?
इजी गो नाम की जियो ग्रुप की एक कंपनी ने इस पोर्टल को डेवलप किया है और यह डिजिटल प्लेटफॉर्म त्रिपुरा सरकार द्वारा अपने आत्मनिर्भर त्रिपुरा पहल के तहत शुरू की गई महत्वपूर्ण पहलों में से एक पहल है। ग्यारहवां क्वेश्चन, हाल ही में म्यूकोरमाइकोसिस यानी कि ब्लैक फंगस को महामारी किसने घोषित किया? पहले तो राजस्थान ने, बाद में गुजरात ने और अब उत्तर प्रदेश ने म्यूकोरमाइकोसिस को महामारी घोषित किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। तो देखो, हाल ही में उत्तर प्रदेश में म्यूकोरमाइकोसिस यानी कि ब्लैक फंगस को महामारी घोषित किया गया है। राज्य में इसके 150 से अधिक मामले दर्ज किए जा चुके हैं। कोरोना कोर ग्रुप की बैठक के बाद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी म्यूकोरमाइकोसिस को महामारी घोषित किया है। तो अब चार राज्य ने यह म्यूकोरमाइकोसिस को महामारी घोषित किया है। एक है राजस्थान, दूसरा है गुजरात, तीसरा है मध्य प्रदेश और चौथा है उत्तर प्रदेश। और हरियाणा एवं ओडिशा सरकार ने इस बीमारी को अधिसूचित किया है। तो इससे पहले ब्लैक फंगस रोग को हरियाणा और ओडिशा में अधिसूचित बीमारी यानी कि नोटिफाइड डिजीज के रूप में घोषित किया गया है। इसका मतलब है कि सरकारी अधिकारियों को ब्लैक फंगस रोग के प्रत्येक मामले के बारे में सूचित करना होगा। इसे बोलते हैं नोटिफाइड डिजीज। बारहवां क्वेश्चन, हाल ही में वात्सल्य योजना की घोषणा किसने की? वात्सल्य योजना की घोषणा तीरथ सिंह रावत ने की। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, तीरथ सिंह रावत बोले तो उत्तराखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री। वात्सल्य योजना की घोषणा कोविड 19 के कारण अपने माता-पिता को खो चुके अनाथ बच्चों के लिए की गई है। इस योजना के तहत उत्तराखंड सरकार 21 वर्ष की आयु तक इन बच्चों के भरण पोषण, शिक्षा एवं रोजगार हेतु प्रशिक्षण की व्यवस्था करेंगी। यानी कि एक बहुत अच्छा कदम उत्तराखंड की सरकार की ओर से उठाया गया है। और राज्य के ऐसे अनाथ बच्चों को तीन हजार रुपये प्रति माह गुजारा भत्ता भी दिया जाएगा। इसके अलावा उत्तराखंड सरकार इन अनाथों की पैतृक संपत्ति के लिए कानून भी बनाएगी, जिसमें किसी को भी अपनी पैतृक संपत्ति को वयस्क होने तक बेचने का अधिकार नहीं होगा। और यहाँ हम बात करते हैं उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड की बेसिक इंफॉर्मेशन मैंने आपको कई बार बताई, आज कुछ नया सीख ले। उत्तराखंड की प्रथम महिला एवरेस्ट विजेता का नाम क्या है? बचेंद्री पाल। इमेज में आप देख सकते हैं। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा, बचेंद्री पाल का जन्म दिवस कब मनाया गया? आपको याद है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और उत्तराखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? सुरजीत सिंह बरनाला। और उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? नित्यानंद स्वामी। उत्तराखंड के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? प्रकाश पंत। और भी मैं आपको आगे बताना चाहूंगा उत्तराखंड के बारे में, तो प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन थे?
नारायण दत्त तिवारी उत्तराखंड के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री थे। और प्रथम निर्वाचित विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? यशपाल आर्या। और उत्तराखंड व भारत की पहली एवरेस्ट विजेता महिला भी बचेंद्री पाल ही है। इमेज में आप देख सकते हैं दोस्तों, उत्तर प्रदेश से यह उत्तराखंड राज्य का गठन किया गया है। ओके, तेरहवा और लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में डिजिटल ऋण प्रसंस्करण प्रणाली किसने शुरू की? हाल ही में आईडीबीआई बैंक ने डिजिटल ऋण प्रसंस्करण प्रणाली शुरू की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है आईडीबीआई बैंक। यहां पर पढ़ो, IDBI bank launched a digital loan processing system for micro small and medium enterprises agri borrowers. तो आईडीबीआई बैंक ने एमएसएमई और कृषि क्षेत्र को 50 से अधिक उत्पादों की पेशकश करते हुए अपनी पूर्णतः डिजिटल ऋण प्रसंस्करण प्रणाली शुरू करने की घोषणा की है। किसने? आईडीबीआई बैंक ने। और एमएसएमई और कृषि उत्पादों के लिए ऋण प्रसंस्करण प्रणाली डेटा फिनटेक, ब्यूरो सत्यापन, दस्तावेज भंडारण, खाता प्रबंधन और ग्राहक सूचनाओं के साथ समेकित रूप से एकीकृत होती है और पूरी तरह से डिजिटल और स्वचालित ऋण प्रसंस्करण प्रणाली की इन विशेषताओं का उद्देश्य क्या है? बैंक के एमएसएमई और कृषि ग्राहकों को बेहतर तकनीक सक्षम बैंकिंग अनुभव प्रदान करना है। और आईडीबीआई बैंक के वर्तमान सीईओ कौन है? राकेश शर्मा। और आईडीबीआई बैंक का हेडक्वार्टर महाराष्ट्र के कैपिटल मुंबई में स्थित है। और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में सुंदरलाल बहुगुणा का निधन हो गया, वे कौन थे? सुंदरलाल बहुगुणा हमारे भारत देश में चिपको आंदोलन के प्रणेता थे, 95 इयर्स की आयु में निधन हो गया और एक विश्व प्रसिद्ध पर्यावरणविद थे सुंदरलाल बहुगुणा। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन बी, एक पर्यावरणविद थे। लगभग सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर दिया है। इनमें से कुछ फ्रेंड के नाम लेना चाहूंगा, Guruji Y T official, Kalsi Mavi, Pinal Prajapati, learning retail marketing Mukesh Kumar Kukadiya, Mayuri Ashok Parmar, इन सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर दिया। परमार खुशबू, अंकिता स्पेशल, रशीला डामोर, आरती मकवाना, आकाश अनुपम, उमा सैनी फ्रॉम उत्तराखंड के हरिद्वार से, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर दिया है। हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है, वो है भरत कुमार ईश्वर भाई Patel, Bhavika Bhavani, F A Qureshi, H R Hansa, Princess Rathod, Nilofar Mir. सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर।
निम्न में से किसको आधुनिक भारतीय समाज का जन्मदाता कहा जाता है? चार भारतीय समाज के समाज उद्धारक यहाँ आपके सामने है। सही ऑप्शन चुनिए कि आधुनिक भारतीय समाज का जन्मदाता किसको कहा जाता है। सही ऑप्शन चुन लिया तो एक बार आंसर लिख दीजिए। आंसर लिखने से आपको हमेशा के लिए याद रहेगा। और वीडियो वाकई में आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तो आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। बस छोटी सी उम्मीद के साथ वीडियो खत्म करते हैं, फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।